Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स वेज पराठा। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही हेल्दी। देखिए मैं बना चुकी हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। इतना टेस्टी बनता है गर्मा गर्म, कभी लगता है ना कि ये सब्ज़ी बनाने का मन नहीं है, तो आप ऐसे इस तरह मिक्स वेज पराठा बनाइए डिनर में या फिर सुबह के ब्रेकफास्ट में भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको। स्टफिंग सब्जियों की बहुत अच्छी भरी हुई है और बहुत ही यम्मी, और यकीन मानिएगा बच्चे भी बहुत ही प्यार से खाएंगे। मैं उसको थोड़ा खाने जा रहा हूँ, मैं खा के दिखाऊंगी। हम्म, बहुत ही अच्छा है। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे, उसमें तीन चार चम्मच तेल ले लेंगे, चार चम्मच तेल ले लीजिएगा। इसके अंदर अदरक लहसुन कुटा हुआ कूट के डाल रही हूँ, एक चम्मच होगा। नहीं तो आपके पास पेस्ट है तो आप वो भी एक चम्मच ले सकते हैं। हम लोग स्टफिंग तैयार कर रहे हैं। ऐसा फ्रेश कूट के डालते हैं ना, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। इसके अंदर डाल रही हूँ दो बड़े प्याज, ऑनियंस काट के डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। और इसके अंदर डालूंगी एक कप cabbage और एक कप शिमला मिर्च और एक कप कैरेट। सब सब्जियां मैं डाल दे रही। आपके पास जो जो सब्जियां अवेलेबल है इसको डालते चलिए। अगर आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप आधा आधा कप भी ले सकते हैं। मैं पूरा परिवार के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं एक एक कप ले रही हूँ। ले डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। रफली काट लीजिएगा, कोई बात नहीं, क्योंकि हम लोग पका के यूज़ कर रहे हैं। अगर आप लोग नॉर्मल ऐसे स्टफिंग मतलब रॉ ही अगर स्टफ़ करना चाहते हो तो एकदम भारी कीजिएगा। इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच Haldi powder डाल के इसे अच्छे से मिला लीजिएगा। पाँच दस मिनट में थोड़ा सा गल जाते हैं ना, तो उसके स्टफिंग है ना बहुत ही अच्छे लगती है अंदर, नहीं तो कच्चा कच्चा लगता है, बहुत सारे जनों को पसंद भी नहीं आता है। मिक्स करने के बाद इसे हम लोग पाँच मिनट ढक लेते हैं ताकि उसी का मॉइस्चर से पक जाए सब्जियाँ। देखिए इसके मॉइस्चर से सब्जियाँ ऑलमोस्ट सब पक गई है। इसके अंदर मेरे पास ये था पनीर था घर में थोड़ा सा, वो क्या दूध फट गया था, उसी का एक कटोरी <laughs> बचा था पनीर, वो मैं था करके मैंने डाल दिया। अगर आपके पास हो तो डालिए, नहीं तो स्किप कीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है वो चीज़ था तो मैंने डाल दिया। देखिए इसमें क्या ना सब पक जाते हैं, बस गाजर जो है ना वो थोड़ा सा टाइट रहता है, इसलिए पकाना ज़रूरी है। ये चार पांच आलू है उबले हुए, उसको मैश करके डाल रही हूँ। आलू डालने से क्या ना सब्जियों को बाइंडिंग मिलती है, अच्छे से पकड़ के रहता है, नहीं तो थोड़ा सा जैसे पराठे में जाएगा तो फिर बिखर जाएगा थोड़ा सा, इसलिए आलू डालिए, उसे अच्छे से भून लीजिएगा। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रखिएगा। इतना टेस्टी लगती है स्टफिंग भी, आप खा के देखिएगा, बड़ा अच्छा लगता है। इसको मिक्स करने के बाद इसके अंदर डालूंगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और लाल मिर्च पाउडर थोड़ा चटपटा अच्छा लगता है। आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप पसंद करते हैं तो आधा चम्मच आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तीखा थोड़ा सा डालिएगा ताकि टेस्ट लगेगा, क्योंकि रोटी के अंदर है ना सब्ज़ी तो थोड़ा सा आएगा तो तीखा और नमक थोड़ा तेज़ रखेगा तो बहुत अच्छा लगता भी है। बस स्टफिंग ठंडा करने साइड रख देते हैं। ये तीन कप भर के मैंने गेहूँ का आटा रखा है। इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक और चार बड़े चम्मच तेल। स्किप हो गया मुझसे वीडियो, वो तेल ये डाल दीजिए, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। और ये एक चम्मच अजवाइन डाला गया है, एक चम्मच अजवाइन डालिएगा थोड़ा मसल के। कभी भी ऐसे रोटी पराठा ऐसा कोई भी हैवी चीज़ जो स्टफिंग डाल के बना बना रहे हो तब अजवाइन का ज़रूर यूज़ कीजिए। और ठंडी का मौसम तो मस्ट है, आप बिल्कुल यूज़ कीजिएगा, हज़म भी होता है और सर्दी खांसी से भी आपको अजवाइन बचा के रखेगा। डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल को आटा में, हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना सख्त ना एकदम सॉफ्ट, मीडियम साइज मीडियम का आटा गूंद लेना हम लोग को। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसा बना आपसे भी स्टफ्ड मिक्स वेज पराठा की रेसिपी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आटा गूंद लेंगे। <laughs> देखिए इस तरह से आटा गूंद लेना है। देखिए सेमी सॉफ्ट रहने जैसे, ज़्यादा हार्ड भी रखेंगे ना तो आटा रोटी मतलब फट जाएगी ज़्यादा। अगर ज़्यादा नरम रखेंगे तो फिर स्टफिंग ही नहीं रहेगी, इसलिए मीडियम रखिएगा। पाँच दस मिनट उसको रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। फिर इसके बाद दस मिनट बाद इसके अंदर मैं एक दो चम्मच तेल डाल रही हूँ। हाँ, मैं मानती हूँ कि तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, पराठा बोला है ना मैंने। अगर आप एकदम हेल्थ कॉन्शियस है तो जहाँ जहाँ तेल डाला वहाँ स्किप करते चलिए। पराठा का टेस्ट तो नहीं ये होगा, लेकिन ये तेल डाले से और ज़्यादा टेस्ट आता है। हेल्थ कॉन्शियस है तो आप कम तेल मत डालिएगा या कम डालिएगा। ऐसे बड़े बड़े थोड़े लोई लीजिएगा, थोड़ा बड़े लोई लेने से क्या ना स्टफिंग अच्छा बनती है। देखिए इस तरह से बड़ा सा एक पेड़ा ले लिया मैंने, इसको मैं बताती हूँ। इसको मीडियम साइज़ की, पूरी साइज़ की थोड़ा सा बेल लीजिएगा। ऐसा फटे तो भी कोई बात नहीं, इसको कवर करते चलेंगे। देखिए ऐसे मीडियम साइज़ का बेल लिए हैं। इसके ऊपर हम लोग लगाएंगे एक चम्मच इतना <laughs> तेल। हाँ, तेल लगा रही हूँ, तेल पराठा बोले तो लगेगा जी। फिर इसको इस तरह से चौकोन रूप में पराठा का जैसे हम लोग नॉर्मल पहले फोल्ड कर लेंगे। पहले पराठा बनाएंगे, फिर इसके अंदर स्टफिंग करेंगे। उससे क्या पराठा बहुत अच्छा खस्ता और टेस्टी बनती है, बता रही मैं आपको। अगर आप एकदम हेल्थ कॉन्शियस हो तो आप डायरेक्ट रोटी बना के उसमें स्टफ़ करके उसको अब स्टफिंग करके बेल लीजिएगा। फिर से करने के बाद ऐसे बीच में मैं सब्ज़ी रख रही हूँ। सब्ज़ी थोड़ा ज़्यादा रखने से ही मज़ा आता है, तब नहीं तो रोटी रोटी खाए जैसा लगेगा। बाहर निकलेगा करके डरे ही नहीं, बाहर निकले तो भी कोई बात नहीं, टेस्ट लगेगा, ज़्यादा ही भरिएगा। देखिए मैंने कितना ज़्यादा भरा है। फिर इसको वापस पराठे के रूप में इसको हम लोग फोल्ड कर लेंगे। जब वो स्टफिंग बाहर आती है ना और ते मतलब अपने तवा पे सिकती है तो इतना अच्छा लगता है। आप लोग ट्राई कीजिएगा हमेशा। ऐसा लोग सोचते हैं फट गया, बाहर आ गया, कोई बात नहीं जी, वो आएगा तभी टेस्ट आता है। देखिए ऐसा स्टफिंग बाहर आता ही आएगा तो सीखेगा, बहुत ही टेस्ट लगेगा। देखिए ऐसा दिखता है ट्रांसफर। फिर इसके बाद फिर से उसको आटा में कोट करेंगे, फिर इसको बेल लेंगे। देखिए ऐसे स्टफिंग बाहर आता है। आटा डालते डालते आप लोग इसको हल्के हाथों से बेलिएगा। अगर आप हाथों से करना एक्सपर्ट है तो आप उसको हाथों से फैला लीजिएगा। ज़्यादा पतला बेलना भी नहीं है ना, क्योंकि स्टफिंग पूरी बाहर आ जाएगी और ये पराठे मोटे मोटे लगते, अच्छे लगते हैं। देखिए इस तरह से जहाँ से स्टफिंग दिख रही है उसको थोड़ा सा दबाते चलिएगा। देखिए मैंने पूरा बेल लिया है, बहुत ही टेस्टी लगेगी। मैंने गैस पे रख दिया है तवा, मीडियम हीट पे गरम कीजिएगा, ज़्यादा हाई हीट पे नहीं कीजिएगा। मीडियम हीट पे गरम हो गया, बस पराठा डाल देना है। इसे पाँच मिनट तक अच्छे से सेकना है, एकदम से क्रिस्पी होने तक। थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है इधर। पाँच मिनट बाद इसको हम लोग कड़ची से पलटाएँगे। वाह, देखिए कितना मस्त लग रहा है ना। ऐसा क्रैक आ रहा है, सब्जी दिख रहा है, ऐसा करके बिल्कुल मत सोचिएगा। पाँच मिनट बाद फिर फिर से पलट देंगे। देखिए कितना मस्त लग रहा है ना, इतना टेस्टी लगता है। आप सॉस के साथ खाइए या फिर सर कोई चटनी उटनी की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि पूरी सब्ज़ी भरी पड़ी है। पाँच मिनट बाद दोनों तरफ से अच्छे से तेल घी लगाइए, तभी तो करारा करारा सीखेगा। आज तो हेल्थ को मार लीजिए गोली। <laughs> दोनों तरफ से रेडिश होने तक अच्छे से करारा करारा सीखिए और अच्छा लगा एक कमेंट ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। इस और खाइए और मुझे बताइएगा कैसा बना आपसे भी ये स्टफ्ड वेज पराठा की रेसिपी। और आपके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। और बनाइए और खाइए और मुझे कमेंट्स कीजिए। Thanks.